अरे क्या कर रही है ये?
मेम साहब बस बर्तन धोने जा रहे थे।
वो नहीं, ये गिलास किससे पूछकर तूने इस घर के गिलास से पानी पिया?
मेम साहब वो प्यास लगी थी इसलिए पी लिया, हमें पता नहीं था आपको बुरा लगेगा।
सुन, तुझे काम पर रख लिया ना, इसका मतलब ये नहीं है कि तू हमारे सर पर चढ़ के बैठ जाएगी। अरे नीची जात है तू, भूल जाती है क्या? कान खोलकर सुन ले, दोबारा तूने कभी ऐसा किया ना तो नौकरी से बाहर कर दूंगी। और सिर्फ इतना ही नहीं, तेरा मुंह पहले तोड़ूंगी और इस पूरी सोसाइटी में कहीं काम नहीं मिलने दूंगी तुझे। फिर मांगना रोड पर भीख।
नहीं नहीं मेम साहब ऐसा मत करिएगा, दोबारा से ऐसा नहीं होगा कभी।
होना भी नहीं चाहिए। 20 साल हो गए हमको यहाँ पर आकर, पर शहर का रंग आज भी नहीं चढ़ा है हमारे ऊपर। अपना रहन सहन तौर तरीके नहीं बदले हमने। सुन, आज के बाद जब भी हमारे घर काम करे ना तो एक ग्लव्स पहन के करना,
पर मेम साहब ऐसे कभी काम किया नहीं, दिक्कत होगी काम करने में।
कोई दिक्कत नहीं होगी। तुझे अगर दिक्कत है ना तो कल से काम पे आने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं किसी और को रख लूँगी।
क्या हुआ मेम साहब? पर मेम साहब हमारे ग्लव्स फट गए थे, हम नए लेके आते हैं।
माँ आप ठीक हो ना? क्या बात हो गई माँ, आज आपको ग्लव्स की ज़रूरत नहीं पड़ी?
मेम साहब हमें माफ़ कर दीजिएगा, वो बिना ग्लव्स के ही आपको दवा दे दी, पर आगे से ऐसा कभी नहीं होगा। हमें काम से मत निकालिएगा मेम साहब।
दीदी मैं आपसे नहीं माँ से बोल रही हूँ। माँ जब आज बात आपकी जान पे बनाई तो आप ग्लव्स के बारे में भूल गई। हमें गांव से शहर आए हुए 20 साल हो गए हैं माँ, और आप अभी भी इस छुआछूत और कास्ट सिस्टम में बिलीव करते हो। क्या आपको पता नहीं है ये सब सिर्फ समाज को बांटने और हमारे बीच नफरत फैलाने के काम आता है? हम ऊपर से नीचे तक सेम है, तो ये कास्ट, स्टेटस, रंग रूप, ये सब क्यों माँ? इससे क्या फ़र्क पड़ता है? माँ ज़रा सोचो, अगर वो नीचे नए ग्लव्स लेने चली जाती और उसे ऊपर आने में देर हो जाती तो पता नहीं क्या से क्या हो जाता। खैर छोड़ो।
तो ठीक कह रही है बेटा। कविता, मुझे माफ़ कर दे बेटा, मैंने आज तक जितना भी तुझे डांटा, तुझसे घिन की, वो सब बहुत गलत था। लेकिन मैं वादा करती हूँ कि आज के बाद दोबारा ऐसा कभी नहीं होगा।
मेम साहब आप माफ़ी मत मांगिए, आप हमसे बड़ी हैं।
हाँ, बड़ी हूँ, पर मैंने गलती तो की है ना, और जब तक तू मुझे माफ़ नहीं करेगी मेरे मन को तसल्ली नहीं मिलेगी।
कोई बात नहीं मेम साहब, हमने माफ़ कर दिया आपको।
If you are going through any psychological or relationship problem, then you can join our positivity group by the name of Nijo Positive. It's a community counseling group wherein you can submit your problems anonymously and people in the group will try to solve it or support you with positivity. The link is in the description below. Thank you. Bye-bye.